Greetings, नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल टू एवरीवन। Kitabon ki Duniya में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। हर सत्र में हम किसी न किसी नई किताब के साथ, मंथन के साथ आपके बीच उपस्थित होते हैं। आज उसी विचार वैचारिक मंथन को आगे बढ़ाते हुए एक और नए सत्र के साथ आपके बीच उपस्थित हैं। स्वागत, खुशामदीद, जी आयनो। आज की इस चर्चा में जहां पर हम एक बहुत ही विशेष पुस्तक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। हमारे बीच आज जो किताब है ayodhya ram mandir, Bharat's quest for Ram Rajya, authored by Dr Swadesh Singh ji, published by Rupa Publication. Dr Swadesh Singh, आप, you are an educator, you are an activist, you are an author, educated at Indian Institute of Mass Communication and Jawaharlal Nehru University and working at University of Delhi right now. Alongside your various contributions in the world of academia, media, you have been a very important example for many in the field of experiential learning. इन्हीं बातों के साथ आइए करते हैं स्वागत आज के हमारे, आ, किताब के लेखक, आ, Dr Swadesh Singh ji. Dr Swadesh Singh ji नमस्कार,
Thank you, Amna ji. Namaskar. Thank you for kind words.
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद, स्वागत आपका। और मैं सबको बताना चाहती हूँ कि ये संवाद हम दो भाषाओं में करेंगे, हम अंग्रेजी में भी बात करेंगे और हिंदी में भी बात करेंगे। Please let us know what was the inspiration for the book, इस किताब की प्रेरणा क्या थी?
First of all, thank you, Amna ji, for inviting me in this program on this platform, Awaz the Voice. I belong to a place, uh, near Ayodhya named Pratapgarh, and I was born and brought up in Lucknow. So you can say that, uh, I am from that area of Awadh and Koshal Pradesh, you can say, Saket, you can say. So this Ayodhya is the epicenter of Saket, Koshal, Awadh. Time to time this region was known by these names. So I belong to that region. मैं उस क्षेत्र को belong करता हूँ, अवधी हूँ मैं. So रामचरितमानस भी अवधी में लिखी गई और, uh, since my childhood I learned many stories. When I just, uh, 4 year old, 5 year old, I we used to listen stories, uh, from our grandparents. So मेरी दादी जो थी वो कहानियाँ सुनाया करती थी. So I learned the, this word Ram from her mouth. दादी हमारी जो होती थी उनसे सीखा. तो जब ये सारी चीज़ें होने लगी तो लगा कि क्यों नहीं, जब ये ऐसा, अ, अवसर आ रहा है कि भगवान राम आ रहे हैं after the exile of five hundred, more than 500 years, तो क्यों ना ऐसे समय में, because we are teachers, like you said that you are also teaching in Jamia Millia Islamia and, uh, I am also teacher in Delhi University, so why should not we contribute from our own way? So we can write, we can deliver, uh, lectures, we can disseminate knowledge and information. So this is why I decided that I have to write something on Lord Ram and his place Ayodhya. So From where this idea came up कि मुझे एक किताब लिखनी चाहिए कि जो भगवान राम के बारे में हो, उनके लीजेंड के बारे में हो, और जहाँ वो रहे, जहाँ वो पैदा हुए अयोध्या, उसके बारे में हो। तो ये जो पूरी किताब है ये भगवान राम के बारे में है, उनके जो वनवास रहा पिछले 500 साल का उसके बारे में है, उससे पहले की जो अयोध्या है वो कैसी अयोध्या थी, लीजेंड में कैसी अयोध्या है, इतिहास में कैसी अयोध्या है, हमारे फ्रेंच और पर्शियन स्कॉलर्स और बहुत सारे अलग-अलग समय पे स्कॉलर्स हुए, उनके लिटरेरी सोर्सेज में कैसी अयोध्या है, उन्होंने क्या हिस्ट्री लिखी इसके बारे में है। And Ram doesn't belong only to India but in different part of world जो राम है वो जाने जाते हैं, अलग-अलग तरीके से पूजे जाते हैं। तो ये उनके बारे में किताब है कि राम को, आपको बताऊं, थाईलैंड के राजा को राम कहते हैं, कैरेबियंस में जब और जब मॉरिशस में हमारे खासकर कि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग गए तो वो कैरी करके ले गए रामचरितमानस, तो वहाँ पे शाम को कैसे वो रामचरितमानस का पाठ करते हैं। आज मलेशिया, इंडोनेशिया के कल्चरल एक्टिविटीज़ का हिस्सा है कि वहाँ पे रामायण के बहुत सारे प्रसंग खेले जाते हैं, उस पर बात होती है। अंकोर वाट में पूरे जो अंकोर वाट जो दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है, वहाँ पे कैसे पूरी रामायण की कथा उकेरी गई है वहाँ पे, इसके बारे में चर्चा है। तो एक तरफ ये पूरी चर्चा है, फिर पिछले 500 साल की चर्चा है, और फिर उसके बाद जो ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है, as you said that Bharat quest for Ram Rajya, तो Ram Raj is like a welfare state, an ideal state, तो वो कैसे बन सकता है, इसके बारे में ये चर्च किताब है।
अ, बहुत ही सुंदर तरीके से स्वदेश जी ने हमें बताया है कि उनकी प्रेरणा जो थी एक शिक्षक के रूप में अच्छा, अ, लिटरेचर प्रस्तुत करना, अच्छे विचार, विचारों के सृजन के साथ साथ राम राज्य का जो आपने उल्लेख करा, स्वदेश जी मैं इसी पर आऊँगी। जब हम अभी किताब को देख रहे थे तो आपने यहाँ पर, अ, जब आप प्रभु राम को देखते हैं तो आप एक फेथ के आपने, अ, जिक्र करा है, आपने ये भी चर्चा करा है that it is like the spiritual and cultural compass. So you are looking at Lord Ram in a bigger scheme of life. आपने यहाँ इस वाली किताब में बापू, अ, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के राम राज्य का भी चर्चा किया है। एक शिक्षक के रूप में राम राज्य की आपकी परिभाषा क्या है?
लुक, होता क्या है कि स-, हमारे आपके जीवन में या किसी भी समाज में एक आदर्श होना चाहिए और हमें उसे प्राप्त करने के लिए लगातार कोशिश करनी चाहिए। तो और चूँकि हम लोग राजनीतिक, अ, विज्ञान के विद्यार्थी हैं, so we study state, so we always, uh, aspire for an ideal state. Plat-, Plato has talked about ideal state, Marx has talked about commune.
And, uh, Sant Raidas has talked about Begampura. So the, these are, uh, these are ideal state, it, a utopia. लेकिन गांधी जी ने उसी को रामराज्य कहा। ऐसा, ऐसी, ऐसी जगह जहाँ पे सब लोग बहुत शांति से रहते थे, बहुत ही समृद्धि थी, जहाँ पे घरों में ताले नहीं लगते थे, जहाँ पे आदमी और औरत बराबर होते थे, एक ऐसी कोई कल्पना जो जिसकी तरफ हम सबको लगातार बढ़ना है, वो ऐसा स्टेट जहाँ पे बहुत ही समृद्धि हो, जहाँ पे समर्थ हों सब, जो सशक्त हों सब। So can we aspire for that kind of state? So in Indian context, if you see that Ramraj is that, is that ideal state which Gandhi talked about, and there are definitely many other thinkers and author. Lohia ji had talked about, uh, uh, Ram and Krishna and Shiv. So बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर चर्चा की है। तो कैसे हम लोग उस, उस लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, और वो लक्ष्य प्राप्त कैसे होगा कि जहाँ राम खुद हुए उस अयोध्या में, वो अयोध्या आज कैसी है, उसके आसपास का इलाका कैसा है। अगर वो इलाका ही उस तरह से समृद्ध नहीं होगा तो हम वहाँ से कोई आइडिया कैसे निकल सकता है। तो हमने जो राम के समय जो पूरा क्षेत्र रहा होगा, वो कौशल प्रदेश रहा होगा, पूरा देश रहा होगा, क्या हम वैसा ही कुछ बना सकते हैं? तो जब ये आज 22 जनवरी 2024 को जो राम अभी वहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, उसके पहले ही अगर आप देखें, मैं अपनी रिसर्च के दौरान कई बार उस इलाके में गया और मेरा घर है, that's why again I went to that area time to time, and I found that, uh, there is, there is a churning going on, not just at a political level, at social level, cultural level and, uh, at topmost economic level. वहाँ पे ज़मीन के दाम बहुत बढ़ गए हैं, वहाँ पे व्या-, व्यापार बहुत बढ़ गया है। और सिर्फ अयोध्या में नहीं, अयोध्या के आसपास 50-100 किलोमीटर में एक पूरा एक आपको एक वातावरण पूरा बन गया है। If you just, just I will give one example. If you see that just before 22nd January, if Prime Minister Modi went to Ayodhya to inaugurate that new airport, अभी उसको इंटरनेशनल टूरिस्ट मैप पे ला दिया गया है, उसकी वजह से बहुत सारी टूरिज्म इंडस्ट्री आ रही है। तो एक इंटरनेशनल टूरिस्ट मैप पे जब आ, आ, अयोध्या आ जाएगी तो वो राम जो कैरेबियन में भी पूजे जाते हैं, वो राम जो थाईलैंड में जहाँ राजा का नाम राम है, वो राम जो इंडोनेशिया में है, वो राम जो मलेशिया में है, कंबोडिया में है, अब भारत के तो कण कण में है, तो वहाँ पे कितनी सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। तो वो एक आइडियल स्टेट की तरफ हम लोग बढ़ेंगे और वो समृद्धि आएगी। और जब आम आदमी, समाज के बिल्कुल आम आदमी के पास जब संसाधन होंगे, संपत्ति होगा, सम्मान होगा, तो वो सही अर्थों में राम राज्य हो गया। उसकी शुरुआत यहाँ हो रही है। आप कहेंगे अब तक क्या था? दरअसल हुआ क्या कि जब वहाँ से राम को हटा दिया गया, जो वहाँ से कहते हैं कि, कि जो मंदिर तोड़ दिया गया, उसके बाद जो वहाँ राम रहे ही नहीं। राम वहाँ पे टाट में रहते थे, टेंट में रहते थे, तो वो श्रीहीन हो गई, समृद्धिहीन हो गई। Means Ayodhya lost its sheen.
Ayodhya ने अपना जो चमक थी वो खो दी। जब अयोध्या ने अपनी चमक खो दी तो जैसे कहीं से कोई चीज़ चमकती तो आसपास बड़े एरिया को वो प्रकाश देती है। तो वो सारा का सारा हम देखेंगे कि पूरा ईस्टर्न यूपी, बिहार, झारखंड, एक पूरा इलाका बहुत पिछड़ा है, जिसको हमारे प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं कि भारत का पूर्वी हिस्सा। तो हम अगर हमें भारत के पूर्वी हिस्से में समृद्धि लानी है, लोग एक आम आदमी तक जो बेसिक ज़रूरतें होती है, रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, सड़क, पानी, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, then we have to ensure these things. And this is one example that how these things are going to turn up in coming years.
तो आखिरी पंक्ति के आखिरी पंक्ति, आखिरी पंक्ति के आखिरी व्यक्ति का किस पास सुख शांति समृद्धि हो, यही है राम राज्य का एक प्रमुख स्वरूप, जिसमें आप देख रहे हैं कि आज उसको एक नया, एक नई गति भी दी जा रही है। स्वदेश जी, इससे जुड़ा मेरा एक दूसरा सवाल है और यहाँ मैं एक रिसर्चर के रूप में आपके ज़रा विचारों को समझना चाहती हूँ। जब आप अयोध्या की बात करते हैं तो आपने एंशिएंट टेक्स्ट भी पढ़े हैं, आपने उसको मेडिवल और ब्रिटिश टाइम के ज़माने जो कॉन्क्वेस्ट हुई आपने वो भी समझी है। आप अवध से जुड़े हुए हैं, आपने अवध का भी जिक्र करा, आपने बताया कि कुछ नवाब टॉलरेंट भी थे किस प्रकार से इस पूरे इशू के पीछे ऊपर। Please help us understand as a historian how easy और how difficult was it, क्योंकि आपने एक इतिहास का एक बहुत लंबा, अगर मैं एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न को देखूं, आपने पूरा एक लंबा दायरा नाप की पूरा बहुत लंबा दायरा आपने सफ़र किया है। So your reflections, how easy और difficult was this to use this historical methodology?
देखिए, बहुत ही आसान भी था, it was very much easy and definitely difficult. Means sometime history is related with politics. If you have that political will, so things become easier, otherwise it becomes a vicious circle. So means uh, just take one example that in 2003 High Court directed ASI to do excavation, and that the, the report of that excavation became the evidence for uh, the verdict in 2010. तो अब ये सोचना चाहिए कि क्या अगर 2010 में जो रिपोर्ट के आधार पे हाई कोर्ट ने निर्णय दिया और वही बाद में सुप्रीम कोर्ट का भी आधार बना 2019 में, तो क्या उससे पहले के कोई प्रमाण नहीं है? तो ऐसे बहुत सारे प्रमाण हैं। मैं आपको बताऊं, 1822 में वहाँ पे क्या कहते हैं, सैफुल्ला करके एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर थे, उन्होंने एक डॉक्यूमेंट सबमिट किया था जिसमें उन्होंने 1822 में बताया कि ram mandir जो है वो एक इस मस्जिद को तोड़, जो मस्जिद जो है वो एक मंदिर को तोड़ के बनाया गया। उसके बाद 1975 में भी एक प्रोजेक्ट हुआ एएसआई का, जिसमें ये बताया गया कि दरअसल वहाँ पे जो खुदाई हुई थी वो उस समय किसी कोर्ट के डायरेक्शन पे नहीं, नॉर्मली जो एसआई अपने प्रोजेक्ट्स करती है उसके आधार पे वो रिपोर्ट ही दबा दी गई, उसको टेक्निकल सपोर्ट नहीं दिया गया। 2008 में बीबी लाल जी ने किताब में उसे बताया कि वहाँ पे ऐसे कई खंभे मिले जो किसी मंदिर के ही अवशेष हो सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे फ्रेंच और पर्शियन स्कॉलर्स थे जिन्होंने अपने अपने लिटरेचर में, अपने रिसर्च में भी लिखा और कई बार अपनी जो रुबाइयाँ लिखी, जो पोएट्स पोएम्स लिखी, उसमें भी लिखा कि यहाँ पे मंदिर होता था, यहाँ पे राम की जन्मभूमि थी। ऐसा ऐसे बहुत सारे एविडेंसेस मिलते हैं जिससे इसके प्रमाण मिलते हैं। एंशिएंट टेक्स्ट में भी मिलते हैं और मेडिवल टेक्स्ट में भी मिलते हैं, पर्शियन टेक्स्ट में मिलते हैं। जाहिर सी बात है पर्शियन टेक्स्ट लिखने वाले वो क्या कहते हैं अलग अलग कम्युनिटी के लोग थे, हमारे मुस्लिम स्कॉलर्स भी थे, उन्होंने भी इसके एविडेंस दिए। 1822 का मैंने जब पहली बार कोई कोई डॉक्यूमेंट सबमिट हुआ गवर्नमेंट को, उसमें भी इसका जिक्र आता है। इसके बाद जो कोर्ट केसेस किए गए उसमें भी एविडेंसेस सबमिट किए गए समय समय पर। 1975 का वो जो प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया वो भी है। और फाइनली 2003 का जो कि जो खुदाई हुई, that is definitely a big evidence. इसके आधार पे समय समय पे ऐसा होते रहा और अलग अलग तरीके से, सिर्फ रिसर्च में ही नहीं, लिटरेरी सोर्सेज मिलते हैं जहाँ पोएम्स में भी ऐसा कहा गया कि वो अयोध्या जो राम का जन्म स्थान है। और ये पर्शियन में तो काफ़ी कुछ मिलता है क्योंकि मिडिवल टाइम जो है वो पर्शियन लिटरेचर से ही डोमिनेटेड है।
बहुत ही आपने गहरा काम किया है क्योंकि आपने हिस्टोरिकल सोर्सेस को बहुत ही गहराई से देखा है। स्वदेश जी, इसी के साथ आता है कि आप इस विषय को फिर आप एक पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में भी देख रहे हैं, और यहाँ पे जब मैं देखती हूँ किस प्रकार से आप पूरा क्रॉनिकल कर रहे हैं, बिकॉज आप एक्ट को देख रहे हैं, आप पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स को देख रहे हैं, आप समाचार को भी देख रहे हैं, आपका जो पत्रकारिता से भी काफ़ी गहरा संबंध रहा है। As a political scientist, again, please uh, enlighten us that how, uh, you know, again, easy or difficult was it कि आपने लीगल, डिस्क्रिप्टिव और पॉलिटिकल अप्रोच इन तीनों को कैसे uh, समन्वय बिठाया अपने आगे वाले चैप्टर्स में?
देखिए, एक आर्गुमेंट जो होता क्या है कि इसको समझे, और सिर्फ आर्गुमेंट से अलावा भी एक फेथ होता है, बिलीफ सिस्टम होता है। पूरी दुनिया में इस तरह के जो भी बड़े स्ट्रक्चर रहे हैं, इस तरह के बड़े जो भी प्रॉफिट्स रहे हैं या गॉड गॉडेसेस रही हैं, उनमें किसी को ऐसा इतनी बड़ी लीगल बैटल नहीं लड़नी पड़ी। मेरी लर्निंग यहाँ पे यही रही कि भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से पूरी टॉलरेंस के साथ सोसाइटी, मेजॉरिटी सोसाइटी जो थी उसके उसकी उसका अपना एक पक्ष था, उसके बावजूद हम लोग लगातार एक बात को कहते रहे और उसको एक नॉन वायलेंट तरीके से, पीसफुल तरीके से उसका रेजोल्यूशन करने के लिए करते रहे कि दरअसल हमारी डेमोक्रेसी की जीत थी। तो इसको इसमें हमें मानना चाहिए कि दरअसल हमारी सोसाइटी कितनी मैच्योर है कई सेंस में कि इस ये जो बात रही, जैसे कि जो लेट जो आपने कहा पोस्ट इंडिपेंडेंस उस एरा में, तो जब 1950 में, उनचास पचास में जब सरदार पटेल जूनागढ़ की जो बात थी, जूनागढ़ के लिए की तरफ एक बार गए तो उन्होंने देखा कि सोमनाथ का मंदिर टूटा है और वो ऐसा बहुत सालों से है। तो उन्होंने और कमेटी बनाई जिसमें के एम मुंशी जी भी थे, बाद में पटेल नहीं रहे, तो सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ और ये काफ़ी न्यूज़ छपी। So people got inspired by this news that if Somnath can be renovated, and why, why should not this Ayodhya Ram temple should be renovated? And since then the, that reverberation started, that momentum, that movement started in Ayodhya. पहले लोकल लेवल पे हुआ, फिर उसके बाद अगले तीस साल तक थोड़ा-थोड़ा काम होता रहा। जो उस समय की सरकारें थी शायद उनकी पॉलिटिकल विल नहीं थी, तो इस वजह से चीज़ें नहीं हो पाई। But in next thirty years the people sentiments that got momentum, एक बहुत उसमें एक बड़ा, एक बड़ा बदलाव आया। और एटीज़ में जो बदलाव आया उसको जो current dispensation again they did not bother about that. और जो उसके बाद जो सेकेंड अल्टरनेटिव के रूप में उभर रहे थे भारतीय जनता पार्टी, उन्होंने पीपल सेंटिमेंट को समझा। और पालनपुर कन्वेंशन जो हिमाचल प्रदेश में हुई, उनकी राष्ट्रीय कार्य समिति, उसमें प्रस्ताव पारित किया कि जन भावना का सम्मान होना चाहिए, government should respect the feelings of a common man and that land should be hand over to Hindus. तो उसके बाद से पूरा एक वातावरण दरअसल बदला। तो इसके पॉलिटिकल रिपरकशंस भी हैं, इसके सोशल रिपरकशंस भी हुए, डेफिनेटली कल्चरल हुए ही, और अब इसके इकोनॉमिक रिपरकशन भी होंगे कि अब आने वाले समय में कैसे एक हम एक बड़ा बदलाव देश के पूर्वी हिस्से में देखने जा रहे हैं, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।
हम्म, और इसी से हमारा एक अगला, अ, जो संवा-, संवाद का विषय वो जुड़ा हुआ है कि आपकी किताब में जैसे शुरुआत होता है विद द वर्ड फेथ, बहुत गहरा शब्द होता है, and there is this focus on divine homecoming. As a educator, as a political scientist, journalist, author, your idea of spirituality is a very inclusive one. Your, uh, आपके इस विचार इस पर।
देखिए, अल्लामा हिंद ने, अल्लामा इकबाल ने भी राम को इमाम हिंद कहा है, और ऐसे बहुत जगह आपको मिल जाएंगी जहाँ पे राम को हमने एक साझी विरासत का हिस्सा माना है, एक गंगा जमुनी तहजीब का हिस्सा माना है। और ये बहुत सारे ऐसे सूफ़ी हुए हैं, ऐसे पोएट हुए हैं, ऐसे हमारे यहाँ संत हुए हैं, ऐसे स्कॉलर्स हुए हैं जिन्होंने काफ़ी कुछ राम पे लिखा है। और दरअसल राम यहाँ पे कण-कण में बसते हैं। जो जो गंगा का जो पानी है वो सभी पीते हैं, सभी उसका आचमन करते हैं, जो सरयू के किनारे सभी लोग रहते हैं। तो रविदास जी कहते थे ना, मेरा मन चंगा तो कठौती में बंगा गंगा। तो आपका मन अगर अच्छा हो तो कठौती में भी गंगा हो जाएगी। तो हम लोगों को भी दरअसल एक वैसी, अगर एक समृद्ध समाज बनाना है, अगर एक सशक्त समाज बनाना है, तो हमें एक समरस समाज ही बनाना है। We have to create a prosperous society, an empowered society and an harmonious society. तो वो जो हारमोनियस सोसाइटी बनानी है, हमको एक जो एक फेथ सिस्टम है एक सबका एक दूसरे का, उसका उसकी रेस्पेक्ट करनी पड़ेगी, टॉलरेंट नहीं करनी पड़ेगी। ये टॉलरेशन का जो विचार है, थोड़ी बात लंबी हो जाएगी, ये एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। टॉलरेट, टॉलरेंट को हमने बहुत ही न्यूट्रल वर्ड बना दिया, लेकिन ये अपने आप में बड़ा खतरनाक वर्ड होता है। We have to respect each other's ideas, each other's faith. We, we should not tolerate each other's faith. Tolerate का मतलब होता है सहिष्णु, हम बर्दाश्त करते हैं। तो आप, हम कब तक बर्दाश्त करेंगे? जब तक हम आपको गिरा नहीं पाएंगे। तो हमें रिस्पेक्ट करनी है। ये जो पूरा आइडिया आता है ये राम के विचार से आता है, तो हमें उसको समझना पड़ेगा कि भाई जो राम है वो सबके हैं और सब राम के हैं। तो इसमें एक दूसरे के फेथ को, आस्था को सम्मान देते हुए अपना अपना अपनी अपनी आस्था को व्यक्तिगत जीवन में जीना है। इतना छोटी सी बात है।
तो भारतीय मूल्य का जो विचार है रिस्पेक्ट ऑल, उसके साथ आगे का रास्ता। ओके स्वदेश जी, बिकॉज ये जो विषय है राम राज्य, और uh, ये विषय पर आई एम श्योर आगे भी बहुत सारी किताबें होने वाली हैं और होनी भी चाहिए। As a author, because you, I would like to tell everyone कि ये किताब बहुत बेहतरीन कर रही है, it's one of the best sellers. Swadesh ji बधाई इसके लिए। But as a author, what would be your advice to future, to future you know aspiring authors जो लिखना चाहें इस विषय पर?
इस पे इसके बहुत सारे एस्पेक्ट है, जैसे आपने देखा कि और हर चैप्टर जो है या हर बात पे एक बुक हो सकती है। जैसे कि जो सिर्फ पहला चैप्टर ही है कि जो पीछे की पूरी स्टोरी है एंशिएंट टाइम्स में, मेडिवल टाइम्स में जो हिस्ट्री है कि वो अवध या साकेत, जैसे बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर में साकेत का जिक्र आता है, मिडिवल टाइम में क्या कहते हैं अवध का जिक्र आता है। हम लोग अवध के नवाब की बात अभी आप कर रही थी, वा, वाजिद अली शाह वगैरह ने तो बहुत अच्छा काम भी किया लखनऊ में और इधर हमारे फैज़ाबाद में, और एंशिएंट टाइम्स में भी जिक्र आता है। तो उसके ऊपर ही पूरा एक काम किया जा सकता है। फिर उसके बाद जो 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 मेडिवल टाइम्स है उसमें जो स्ट्रगल रहा उस हिस्ट्री को भी समझना चाहिए नए नई लाइट में कि दरअसल वहाँ पे क्या हुआ। और पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में जो दरअसल आइडेंटिटी पॉलिटिक्स रही है उसको भी समझने का एक पूरा प्रयास होना चाहिए। And the and the most important thing thing is Ram Rajya. Means every society, every civilization has given their idea of ideal state. तो हमारा क्या होना चाहिए, क्योंकि किसी भी सोसाइटी के पास एक लक्ष्य होना चाहिए, बड़ा एक बड़ा लक्ष्य होना चाहिए।
लक्ष्य होना चाहिए।
लाइक अमेरिका ने लेट नाइनटीन सेंचुरी में कहा great American dream, China is talking about Chinese dream by twenty forty, twenty forty eight. So what should be our aim? So Ram Rajya could be that kind of phenomena. What Prime Minister is today saying that Viksit Bharat by 2047. So हम हमारे यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पहले इस तरह का किसी ने 20-25 साल का लक्ष्य लेके लगातार एक ऑब्जेक्टिवली तरीके से पॉइंट बाई पॉइंट कभी सोचा नहीं। हम ज़्यादा से ज़्यादा हमने पाँच साल का टारगेट लिया था, पंचवर्षीय योजना, फाइव ईयर प्लान, जो 52 में टारगेट कुछ और था, 57 के फाइव ईयर प्लान में टारगेट कुछ हो गया। तो इस तरह से जो भी हमारे पॉलिटिकल साइंस के रिसर्च स्कॉलर्स राम राज्य के बारे में उस तरह से रिसर्च कर सकते हैं। सोशियोलॉजी के scholar they can research about the social churning which took place around this, uh, this idea, this in this region, and his, uh, definitely the uh, scholars of history, they can discuss this idea, they can research on the historical aspect and ancient, medieval and modern. तो बहुत सारा इसमें स्कोप है काम करने का, और डेफिनेटली जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं वो आने वाले समय में इसमें काम करेंगे करेंगे।
निश्चित रूप से बहुत काम होने वाला है, लेकिन आपकी जो किताब है उसने एक बड़ा महत्वपूर्ण स्तंभ ज़रूर रख दिया है। अब बधाइयाँ एक बार फिर आपको। स्वदेश जी, किताब में जब हम देखते हैं और यहाँ पर आप, आप, आपका निजी विचार भी, क्योंकि आप, आप उसी क्षेत्र से भी हैं, आपने अयोध्या की डेवलपमेंट्स को बहुत सुंदर तरीके से मैप डाउन करा है। You know, looking at Ayodhya's multifaceted cultural history, आपने अपने लेख में उसको treasure trove of history and spirituality भी बताया है। And so as a author, researcher, educator, what's your take on the future ahead?
Future is bright, let me tell you very frankly. As I, as I said that, uh, Ayodhya lost its sheen, and when means definitely it's all, uh, all about faith also, but, uh, कि अयोध्या में अब जब राम लौट रहे हैं तो, और जो एक मेरा ऐसा मानना है कि अब एक पूरा एक चैप्टर क्लोज हो रहा है कि जो एक लंबे समय से चल रहा था पिछले कई सालों से, सौ सालों से, अब उसको क्लोज करके हमें दरअसल समृद्धि के रास्ते पे चलना चाहिए, प्रॉस्पेरिटी के रास्ते पे चलना चाहिए, गवर्नेंस के रास्ते पे हम चल रहे हैं लगातार, और उसके अभी रिजल्ट्स भी अच्छे आ रहे हैं। सो हमें भी फ्यूचर में कुछ ऐसा ही एक पीसफुल हारमोनियस सोसाइटी कैसे बनेगी, जैसे कि आप, आप तो पॉलिटिकल साइंस पढ़ाती हैं तो आपको पता होगा कि लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये एक बहुत यूनिवर्सल आइडिया है। तो लिबर्टी एंड इक्वालिटी पे तो बहुत बात होती है, काम हुआ है, बट what about fraternity, बंधुत्व। तो ये बंधुत्व जो है, भाईचारा जो है, इसके ऊपर भी काम करना चाहिए। और हम, मुझे लगता है कि ये सारे जो, सारा जो प्रयास हो रहा है, इससे फ्रेटर्निटी पे हम लोगों को थोड़ा काम करने का और मौका मिलेगा आने वाले समय में।
तो बंधुत्व के विचार को हमें और आगे लाना चाहिए। आ, स्वदेश जी, आ, इसी के साथ मेरा आखिरी सवाल, but I will be requesting you also to read from your favourite line from the book for all our viewers at large. Conclusion में आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है, जो अभी आपने कही कि कहीं ना कहीं जो विवाद था, जो कहीं ना कहीं जो था नोकझोंक, वो रुक गई है, अब समाप्त हो गई है। In your conclusion you say some very important words and I read it out for all our viewers, that there was no iota of violence after the verdict, which is a testimony to peace and mutual respect that is prevalent in the country. बहुत सुंदर शब्दों में और संक्षिप्त सब शब्दों में आपने फ्यूचर के बारे में कंक्लूजन में ये टिप अपनी टिप्पणी विचार रखे हैं। Your take on this for the future when you look at the pluralism and when you look at the development dynamics of the country.
जी, इसको एक, एक एग्जांपल आपने दिया और दूसरा मैं देता हूँ कि जैसे छः दिसंबर को एक ढांचा वहाँ पे गिरा और उसके अलावा भी वहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़, चीज़ें होंगी, लेकिन किसी को कुछ, कुछ भी नहीं छेड़ा गया। लोगों का एक था कि भाई हमें ये वापस कर दीजिए, वो वापस नहीं हुआ और कुछ लोगों ने उसे गिरा दिया। आज वहाँ पे ram mandir बन रहा है। उसके अलावा भी शहर में और भी चीज़ें रही होंगी, कहीं कुछ नहीं हुआ। और दूसरी बात आपने कही कि नौ नवंबर, नौ नवंबर 2019 के बाद 10 नवंबर को कहीं भी कोई भी ऐसी अनप्लेजेंट इंसिडेंट्स हुआ नहीं। तो हमारा सोसाइटी, हमारा यूथ ऐसा सोच रहा था, ऐसे बहुत सारे यूथ से हमारा इंटरेक्शन भी हुआ और वो भी इसको, इसके साथ थे कि नहीं नहीं ये तो, ये, ये तो होना चाहिए, इसके बाद हमें इसको आगे लेके चल के चलने की ज़रूरत है और देश को आगे लेके चलने की ज़रूरत है। तो इस पे हमें सोचना पड़ेगा कि हम लोग साथ में किन पॉइंट्स पे आ सकते हैं। अगर डिफरेंस की बात करना चाहे तो ऐसे बहुत से पॉइंट्स हो सकते हैं जिस पे डिफरेंसेस हो जाएंगे, लेकिन वो कौन से पॉइंट्स हैं जिसमें हम साथ लेके चल सकते हैं, उन पे हमें ज़रा ज़्यादा चर्चा करने की ज़रूरत है। जैसे कि रोजर स्क्रूटन एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट हुआ है, कंजर्वेटिव थिंकर है, तो वो कहता है कि every society, every civilization, every nation state, they should define their first person plural. वो फर्स्ट पर्सन प्लूरल यहाँ पे क्या होगा? वो फर्स्ट पर्सन प्लूरल जेंडर है क्या? वो प-, फर्स्ट पर्सन प्लूरल caste है या रिलीजन है? मुझे लगता है कि वो फर्स्ट पर्सन प्लूरल जो है वो हमारा नेशन होना चाहिए, हमारा नेशन स्टेट होना चाहिए कि हम एक देश में रहने वाले लोग हैं, कि हमें अगर टूरिज्म भी करना है तो मालदीव से पहले लक्षद्वीप चले जाना चाहिए। हमें देश में जो प्रधानमंत्री बार बार कहते रहते हैं कि आप विदेश जाने से पहले पंद्रह पहले पंद्रह जगह पहले देश की जगहों पे चले जाओ। आपको शादी करना है, डेस्टिनेशन वेडिंग, भारत में बहुत सारी सुंदर जगहें हैं, तो आप अपने देश के बारे में जब सोचेंगे तो सब लोग उसके अच्छे के बारे में सोचेंगे। तो वो किसी भी कम्युनिटी से हो, किसी रिलीजन से हो, किसी caste से हो, किसी क्षेत्र से हो, किसी region से हो, तो ये हमें अपने फर्स्ट पर्सन प्लूरल के को डिफाइन करना चाहिए और उसको एक टारगेट बना के अगले 10-20 साल का जो टारगेट हो उस पर चलना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि एक हम वो थ्रेशोल्ड क्रॉस कर चुके हैं कि एक साइजेबल नंबर यूथ का जो है वो दरअसल इसी फ्यूचरिस्टिक वे में सोच रहा है कि दरअसल उसे स्टार्टअप चाहिए, उसे जॉब चाहिए, उसे एजुकेशन चाहिए, उसे वाईफाई चाहिए। रोटी कपड़ा मकान के साथ वाईफाई बहुत ज़रूरी हो गया आज के नई जनरेशन के लिए। तो वो नए तरीके से सोच रहा है जो इंस्टाग्राम जनरेशन है, उसको उसकी फेथ उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके साथ उसको डेवलपमेंट चाहिए, गवर्नेंस चाहिए, करप्शन नहीं चाहिए, और ये सब वो जिस लीडरशिप में देता है उसको वो चुन रहा है। तो ये हमारा फ्यूचर है और डेफिनेटली विद यूथ हमारा फ्यूचर बहुत ही सेफ हैंड्स में है और यही हमारे राम राज्य की कल्पना है।
बहुत सुंदर। तो देश की समृद्धि, देश की तरक्की के साथ ही राम राज्य की सही परिभाषा और देश की तरक्की और देश की समृद्धि के साथ ही सबको अपने साथ अपने साथ परिभाषित करना चाहिए। स्वदेश जी, अंत में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप अपनी सुंदर किताब से आपकी जो फेवरेट लाइंस हैं प्लीज़।
सो yes, हम हैं इस समय Awaz The Voice में, और इस समय कार्य हमारी जो चर्चा है, और मैंने आपसे कहा था दो शिक्षकों के बीच की चर्चा है, विचारों के सृजन में मंथन निस्संदेह बहुत सुंदर होने वाला है।
तो मैं इस
और अब चर्चा के अंत में मैं हमारे साथी Dr Swadesh Singh जी से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आपकी जो फेवरेट लाइंस हैं for our viewers at large.
Favourite किसी भी ऑथर के लिए इस पूरी किताब के एक एक वर्ड फेवरेट होता है, लेकिन मैं जो इसका लास्ट, हाँ, लास्ट पैराग्राफ जो है बुक का, मैं सिर्फ वो पढ़ देता हूँ, और शायद उससे अ, सिर्फ राम का ही नहीं, इस राष्ट्र का, इस देश का, और कितना महान ये देश है, यहाँ के लोग हैं महान, ये पता चलता है।
हाँ, ये माजरत माफ़ी चाहती हूँ, हाँ, जो आप
The judgment and the resultant victory for Indians has also shown to the world that complex issues can be solved through democratic and constitutional method. The fact that there has been not even an iota of violence after the historical historic judgment of the Supreme Court is a testimony to the peace and mutual respect that is prevalent in the country. This peace and mutual respect is also regarded as one of the chief trait of the Ram Raj. It, it would not be futile to expect that these tenets of Ram Raj further develop in Indian society and lead to a more prosperous and developed country marked by equality, mutual respect and tolerance for all.
बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। सो स्वदेश, Dr Swadesh Singh जी, शुक्रिया, धन्यवाद, और आपको एक बार फिर बहुत बहुत आ, आ, साधुवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं, दिली मुबारकबाद आपकी किताब के लिए। आप इसी प्रकार से खूब शिक्षा के साथ, विचारों के साथ अच्छा लिखते रहिए और हमारी ये किताबों के साथ चर्चा आगे बढ़ती रहे, इसी प्रकार से बैठकें भी लगती रहें, हमारी यही शुभकामना है, यही मनोकामना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत बहुत धन्यवाद for joining us for this very interesting book discussion. We look forward to your very positive encouraging feedback in the comment section of the in the comment section. Thank you. जय हिंद, जय भारत।
Thank you. Thank you.